नमस्कार मेरे पैरे किसान भाईयों मैं संतो शाप सभी का स्वागत करता हूं इंडियन फार्मा चैनल में किसान भाईयों आज का सीन कुछ ऐसा है आज हमाएं मकाई के प्लॉट पे जैसे कि यहाँ पी अभी देख सकते हैं मकाई का प्लॉट जो है यहाँ पे पूरा दो एकर का प्लॉट है लेकिन एक स्फिय उपर जो है बहुत ही बड़ी गंभीर समस्या आ गई है तो दोस्तो लोगों के अंदर भी मैंने देखा कि चर्चा हो रही इस बारे में दोस्तो एक आज जो वीडियो होने वाला बहुत एक गंभीर समस्या पर ऐसा है कि दोस्तो देखे एक अमेरिकन फॉल आर्मी वर्म जो है उसको लशकरी आडी भी कहते हैं तो दोस्तो हमारा चैनल पहले सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन जो है जरू दबाईए तो दोस्तो देखी यह जो है यह सुंडी जो यह लारवा जो ह अमेरिकन फॉल और अर्मी वर्म इसको जो कहते हैं यह स्टार्ट कहां सी हुआ दोस्तो देखिए दक्षिन अमेरिका उत्तर अमेरिका अर्जंटीना से इसका स्टार्ट हुआ दोस्तो अपने इंडिया में जो है अभी एक साल पहले मतलब जून के जो 2018 है तब यहां पाया गया जैसे की करनाटक हुआ महराष्ट हुआ उसके बाद सिलंका में उसके बाद वेस्ट बंगाल में अलग अलग जगा पी यह अपने पाया जा रहा है और यह बहुत ही तेजी से फैल रहा है और पूरे जो है यह लारवा जो है यह पूरे फसल को खराब कर देता है मकाई के फसल खराब कर देता है उस और मारमी से यहां पर देखिए मैं बताना चाहूँगा कि फसल को क्या करता है जब आपकी मकई की फसल छोटी रहती है इस स्टेज की लगबग 20-25 दिन 30 दिन के इसे 5-6 पतिया निकलती है तो जो मुलाइम पतिया रहती है इसे खा जाती है खा खा के खा खा के जो लारवा बड़ा हो जाता है और इसके अंदर पूरा घुछ जाता है घुछ जाने के बाद पूरा खा के यहां पर जैसे देख सकते हैं मल पूरा गिरा दिया है अभी हम देखेंगे इस पौधे के अंदर जो है इस प्लांट में जो मकाई का प्लांट है यह मेज का इसके अंदर लारवा है के नहीं actually उसके बाद हम बाकी के बाद करेंगे तो दोस्तों यहाँ पे अभी हम लोग इस पत्ती को निकाल के देखते हैं जादा तरहें है अंदर जो देख सकते यहाँ पैचाना कैसे जाता है це के सर के उपर उल्टा वाय रहता है और यह देख सकतैं यहां पे और पीछे जो है चार बिंदिया रहती तो इसको कहते है लाश करी आधि कहते है आपके यहाँ क्या कहते है इत्कर अब भी आप बताईए तो यह फसल को इस तरह के तहस्नेस करता है आप देखें पूरा पतिया खा गई है पुधे को जड़े में, यह स्टेम में घुष जाता है स्टेम में घुष जाने के बाद जो यहाँ पे जड़ो हाला कि यह जो किसान भाई का खेत है इंसे मैंने बात की इनका कहना है कि कंट्रोल नहीं हो रहे हैं उनके साथ मेरी काफी सारे बाती है उनको मैंने बताया है इस तरीके से आप इसका कंट्रोल कर सकते काफी सारे तरीके हैं इसे सालों से अमेरिका में भी यूज कर रहे हैं पोदे को ऐनड़ा की गाते हैं. उसके बाद क्या होता है? वे अन्डा में से लारवा तैयर होता है, मतलब सुन्ढी तैयर होती, जैसे कि अभी मैंने आपको दिखाई, वो पांचे स्टेप में बढ़ा होता है, और उसके बाद गोश आवस्ताक रहती है, इस तरीके से चार वस्ता रहती है अब दोस्तो आपके अगर plot में इस तरीके से आपको समझ में आ रहा है चाहे जवार का plot हो या मकाई का plot हो तो आपको करना क्या है कि आपको समझना आए पहले कि है क्या तो पतंग कैसे होता है मैं आपको बताता हूँ दोस्तो female जो पतंग होता है वो जो उपर से gray color रहता है उपर से जैसे golden color रहता है उसके बाद आधी हिस्सा जो है सफेद कर रहता है एकदम pure सफेद जैसे कि हम लोग movies हो गएर हम देखती कि परिये कि पीछे जो punk लगा रहता है white white color का उस तरीके से उसमें punk लगा रहता है उस त तो दोस्तो ये जो पतंग है रात में बहुत तेजी से सक्रिये रहता है ये एक घंटे में 100-120 km के रफ्तार से इधर से उधर करता है मतलब बहुत तेजी से बढ़ता है दोस्तो ये पतंग जब जो फसल पे जब अंडा डालता है तो एक टाइम पे 100-2001 गुच्छा में अंड के उपर सफे सफेद पन आपको दिखाई देगा वो समझे कि पूरा ये अमेरिकन फॉल वार आर्मी का ये मतलब आर्मी वाम जो है उसके अंड है समझ जाना आपको 100-2001 गुच्छे में आपको उसमें से लारवा निकलते हैं तो दोस्तो ये जो पतंग है इसका जो है एक एक स्टेप में तो लारवा को कैसे पैचानना है दोस्तो उसके सर के उपर उल्टा वाही रहता है काला कलर का उसके पीछे बैक साइड में पूछ पे जो है चार बिंदी रहती है तो लारवा जब बड़ा हो जाने के बाद जब उसके बाद क्या आवस्ता आती है दोस्त जमीन के अंदर 2-8 cm अंदर चला जाता है अंदर जाने के राद यह कोशावस्तान होता है उसके बाद फिर उसका पतंग बन जाता है और फिर उसकी cycle आती है तो यह चारो step की cycle है दोस्तो 42 से 46 दिन की cycle रहती है तो यह cycle पर पूरा एकदम जाची परकी गई है दोस्तों तब ही म तो वहां पर दोस्तों काफी सारे नए ने तरीका देसी जुगाड अलग लग तरीका लोग करते हैं तो इसको मैं आपको बता हूँ कल्चरल प्रैक्टिस क्या करना है अगर आपके खेत में कहीं कहीं आपको यह दिख रहा है कि पत्या इस तरीके से काटी गई है मुलाइम पत का भूसा होता है जब लकडी कटिंग करते हैं तो यह सबसे अच्छा तरीका जो होता है इसको परभक्षी मतलब जैसे कि इसको खाने वाली चीज्टे लारवा को खा जाएगी उसके बाद जो है क्या है कि आप खेत में थोड़ा सा जो आर्टिफिशियल पंची रहते हैं पंची को भी रख सकते हैं तो पंची आएंगे तो पंची खुदी पतं को खाएंगे लारवा को खाएंगे किटक को खाएंगे तो खुदी है इससे कंट्रोल आपका ह जाएगा है तो यह हुआ दोस्तो कल्चेरल प्रैक्टिस इस तरहीं से आप कर सकते हैं और यह प्रैक्टिस बहुत ही अच्छे से हैं अगर सब लोग मिल के करें तो बहुत ही बहतरीन रहता है अब दोस्तों इसके बाद क्या होता है कि हम लोग जब ये खेत की जुताई हम लोग देखिये कही पर हमारा रोटाविटर प्लाव हम लोग चलाते हैं तो पीछे कुछ पंची आते हैं बतक वगेरा या तो बड़े-बड़े पंची वहाँ पर खाने लगते हैं तो यह सबसे जरूरी चीज है हम लोगों को जब हम लोग चुताई करते हैं तो उसको 2-3 म महिना धूप में रखना है तो आसानी से उसमें जो भी कीडे कोशा वस्ता में है वो मर जाएंगे और ज्यादा डिप्त में करना है तो इस तरीके से आप उसको कर सकते हैं अब दोस्तों मैं आपको बताता हूँ जैविक तरीका क्या करना है दोस्तों देखिए बैसलस थुर पर दोस्तों मिल जाएगा उसके अलावा दोस्तों जो है मतलब अलग अलग जो क्षोटी कीट कीट आते हैं आपको मतलब जैसे त्राइकोग्रामा नाम काए कीट आता है वो क्या करता है सुणडी को खाता है तो वो कीटक क्या है कि हम लोगों को develop करना है मतलब उनको नहीं मारना है ऐसे दवास का spray नहीं करना है वहाँ पर पूरा खतम हो जाएगा तो वो चीज़ पर हम लोगों को ध्यान देना है तो ये तो हो गया जैविक तरीका अब दोस्तों कुछ जो है दवाईया आती है मार्केट में काफी सारे दवाईया है उसको spray करके भी हम लोग इसका control बहुत ही अच्छे से कर सकते हैं तो कैसे करना है तो देखिए एक इमेमेक्टिन बेंजोईट नाम की दवा आती है उसको हम लोग अगर एक लिटर में आधा ग्राम की हिसाब से यूज़ करेंगे 100 लिटर में 50 ग्राम के और spray करेंगे तो काफी हद तक जो है control हो जाता है उसके साथ साथ जो है थाइमाजर्म और उसके बाद मिली 4 मिली से लेके spray कर सकते है तो थोड़ा सा आपको क्या करना है कि सबसे जरूरी चीज़ क्या है जब फसल छोटी रहती है 10 दिन 15 दिन 20 दिन की तो प्रिवेंटिव आप अगर spreader डाल के spreader मतलब क्या होता है चिपकने वाली दवर डाल के उसको अगर chemicals आप spray करते हैं या neem oil spray करते हैं तो वहाँ पतंग जब आएंगे तो पतंग मर जाएंगे खुदी तो वहाँ पर आपका control हो जाएगा तो दोस्तो आज की वीडियो में मैंने बहुत ही ज़्यादा कोशिश की कि आपको पताने के तरीका ये क्या है कैसे है दोस्तों ये वीडियो जादा σε जदा फिर एक बार मताता हूँ मैं शेर कीज़े किसान भाई है So ये जो मैंने आभी ने अंत्रन की उपाइ बताए ये किसान भाई हमारे यूज करह और आन्य कोई